हेलो फ्रेंड्स, आज हम Kurti में नेक के दोनों तरफ लेस लगाकर नीचे तक पल्ले में एक डिज़ाइन बनाएंगे। ये देखिए, मैंने कमीज़ की कटिंग कर ली है और जो आगे वाला पल्ला है कमीज़ का, उसको मैं, मैंने डेढ़ इंच ज़्यादा इसकी चौड़ाई जो है कट की है। ये देखिए, तकरीबन डेढ़ इंच जो पीछे वाले पल्ले से ज़्यादा कट किया है इसको। इस तरह से आप भी कटिंग कर लीजिए और इसमें कोई भी कपड़ा कम या ज़्यादा नहीं रखना, बस इसमें इतना ही हमें ज़्यादा रखना है पल्ला, ताकि जो हम लेस में फोल्ड होगा कपड़ा वो इसमें आ जाएगा। पीछे वाले पल्ले को हम साइड पे रख देंगे और ये हमारा कमीज़ का आगे वाला पल्ला है, इस पर अब हम निशान लगाएंगे। ये देखिए, ये वाली ब्लैक लेस हम इस पर अटैच करेंगे, बारीक लेस है ये, इस तरह से हमारी ये अटैच होगी। पहले हम इस पर निशान लगा लेते हैं। देखिए, पाँच इंच पर हम यहाँ पे निशान लगाएंगे और पूरा सीधा निशान हमें लगाना है। इस तरह आप नीचे वाले घेरे तक ये निशान पाँच पाँच इंच पर लगाते जाएंगे। और ये देखिए, हम पल्ले को इस तरह से जहाँ तक हमने पाँच इंच का निशान लगाया था वहाँ तक फोल्ड करके इस पर प्रेस से एक क्रीज बना लेंगे, ताकि हमें पता रहे कि हमने लेस कहाँ तक लगानी है। और दोनों तरफ ये क्रीज हमारी बन जाएगी। और इस तरह से हम पल्ले को सीधा करेंगे तो दोनों तरफ हमारी ये क्रीज बन चुकी होगी। और इस क्रीज पर हम लाइन भी ड्रॉ कर लेंगे चौक से, ताकि अच्छे से हमें दिखाई दे कि लेस हमने कहाँ पे अटैच करनी है। इस तरह हम लेस को जो सीधा लेस की साइड है हमारी, वो हम नीचे की तरफ रखेंगे और लेस की उल्टी साइड ऊपर की तरफ करके रखेंगे और इस पर हम सिलाई लगा लेंगे। और ये लेस हमें बिल्कुल क्रीज पर रखनी है ताकि हमारी लाइन लेस जो है बिल्कुल सीधी लगे नीचे पल्ले तक। अब हम इस लेस को इस तरह से बाहर वाली तरफ मोड़ देंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे।
ਹਾਂ ਠੀਕ ਆ, ਚਿੱਟੀ ਸਿਆਣ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਚਿੱਟੀ ਸਿਆਣ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਪਰ ਚਿੱਟੀ ਆਊ ਤੇ ਫਿਰ ਹੋਰ ਤਾਂ ਕਿਹੜੀ ਆਊ ਨਾ। ਵਾਈਟ ਕਲਰ ਹੀ ਚੱਲੂਗਾ ਨਾ ਬਲੈਕ।
ये देखिए, एक साइड हमारी लेस लग गई है और दूसरी साइड भी हम इसी तरह से लेस को अटैच कर लेंगे। यहाँ पर हमने दोनों तरफ लेस अटैच कर ली है। ये देखिए, इस तरह से हमारा कमीज़ जो है रेडी हो गया है। अब हम इस पर प्रेस कर लेंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। अब हमने पल्ले के नीचे एक पट्टी रेडी करनी है। हमारे कमीज़ की लेंथ भी कम है और इस पट्टी से वो भी पूरी हो जाएगी। और इसके बीच में भी हमने एक लेस लगानी है। इस पट्टी की चौड़ाई हम नाप लेते हैं। ये देखिए, जहाँ पर तकरीबन चार इंच की पट्टी हमने ली है और बीच में से इसको फोल्ड करके इस पर क्रीज बना ली है इस तरह से। और इसके बीच में हमने ये वाली लेस भी अटैच करनी है। तो चलिए हम ये पल्ला बना लेते हैं नीचे से। पहले हम इस पट्टी को इस तरह से दोनों तरफ से फोल्ड करके एक सिलाई लगा लेते हैं। आप चाहो तो पहले एक साइड फोल्ड कर लो और उसके बाद दूसरी साइड कर लो, अगर आप बिगनर हो तो। अब इस पट्टी के ऊपर ये लेस हम अटैच करेंगे। ये लेस हमारी ऊपर रखने वाली है, इसको हम जॉइंट नहीं लगाएंगे, अंडरग्राउंड नहीं लगाएंगे, इसके ऊपर रख के ही इस तरह से इसको अटैच कर देंगे। अब इस पट्टी को हम साइड पे रखेंगे और ये हमारे कमीज़ के पल्ले को हम उल्टी साइड इस तरह से बारीक बारीक फोल्ड कर लेंगे। इस तरह से हम इसको फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। अब इस पल्ले को सीधा करेंगे और नीचे हम जो ने हमने पट्टी रेडी की थी इस तरह से इसको रख के ऐसे हम इस पर सिलाई लगा देंगे। हमारी ये पट्टी अच्छे से इस पर रेडी हो जाएगी।
यहाँ पर हमारे कमीज़ का पल्ला रेडी हो गया है और ये लेस हमारी इस तरह से लग गई है। पट्टी अच्छे से हमारी अटैच हो गई है। नीचे वाली तरफ भी देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ ये लेस लगी है हमारी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.